ये क्वेश्चन GATE 2021 में पुट हुआ है। देखो इसमें क्या कह रहे हैं, हमारे पास एक RECURRENCE RELATION गिवन है, Tn is equal to Tn by two plus T two n by five plus seven n if n is greater than zero and Tn is equal to one if n is equal to zero. और हमें बताना है कि कौन सा ऑप्शन करेक्ट है। तो मतलब सिंपली आप समझ पा रहे होगे, हमें इसको बस सॉल्व करना है, सॉल्व करके हमें वैल्यू निकाल के दिखानी है, ठीक है। ओके, तो देखो आपको याद आ रहा होगा RECURRENCE RELATION को सॉल्व करने के लिए हमारे पास तीन मेथड होते हैं। एक होता है ट्री मेथड, दूसरा सब्स्टिट्यूशन मेथड और थर्ड इज मास्टर थ्योरम। कोई भी RECURRENCE RELATION आ जाए एग्जाम में, अगर आप आइडेंटिफाई प्रॉपरली करेंगे कि कौन सा मेथड लगना है, तो मान लेना लगभग 90% क्वेश्चन आपका सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। अब वो सब चीजें मैं आपको एल्गोरिथम में समझाऊंगा कि कैसे आइडेंटिफाई करते हैं, बट थोड़ा सा मैं आपको हिंट दे देता हूं। देखो यहाँ पे जो टीएन है, टीएन दो पार्ट्स में ब्रेक हुआ है और दोनों पार्ट्स का साइज अलग-अलग है। एक का साइज है एन बाई टू और दूसरे का साइज है टू एन बाई फाइव, और इस ब्रेक करने का टाइम है सेवन एन। यही वे है आप RECURRENCE RELATION को पढ़ने का, समझ में आ रहा है। हमारे पास कोई एन इन, एन इनपुट होगा, मतलब एन साइज का इनपुट होगा, उसको हमने दो पार्ट्स में ब्रेक किया है, एन बाई टू और टू एन बाई फाइव, और इसको ब्रेक करने का टाइम है सेवन एन, ठीक है। इस टाइप से हम लोग उसको पढ़ते हैं। अब जो दोनों आपने ब्रेक किया है, देखो ये जो एन साइज का इनपुट था आपने दो पार्ट्स में ब्रेक किया है, एक है एन बाई टू और दूसरा है टू एन बाई फाइव, दोनों का साइज अलग-अलग है ना। तो इस केस में सबसे बेस्ट मेथड होता है ट्री मेथड, ठीक है। तो ट्री मेथड से हम इसको सॉल्व बहुत आराम से कर सकते हैं। ऐसे दो पार्ट्स हैं, यहाँ पे तीन भी हो सकते थे, चार भी हो सकते थे, कितने भी हो, अलग-अलग साइजेस के हैं, तो tree method is the best way, ठीक है। Tree method is the best way. अच्छा, अब अगर ये सेम साइज के होते तो सब्स्टिट्यूशन हम लोग लगा सकते थे, तो वही बात है, ट्री भी लग सकता था, सब्स्टिट्यूशन भी लग सकता था। सेम साइज के मतलब लाइक दिस, जैसे दोनों ही n by two n by two होते तो T n by two plus T n by two, तो हम उसको क्या कह सकते थे, टू टी एन बाई टू, समझ रहे हो। तो T n is equal to two T n by two plus seven n and so on. तो समझ रहे हो, जो एन साइज का इनपुट था हमने उसको दो पार्ट में ब्रेक कर लिया, एन बाई टू और एन बाई टू साइज का, और मतलब इक्वल साइज के हो गए ना दोनों, और ये साइज में ब्रेक करने का टाइम कितना लगा है, दो पार्ट्स में ब्रेक करने में सेवन एन टाइम लगा है। तो अगर इस टाइप से होता, दोनों सेम साइज के होते, या पांच पार्ट्स हो जाते और पांचों पार्ट सेम साइज के होते, है ना, या आठ पार्ट्स, जितने मर्जी पार्ट्स कर लो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, तो क्वेश्चन पे डिपेंड करता है। एट पार्ट्स में डिवाइड कर रखा है, तो अब इसमें अगर आप कॉमन सेंस से सोचो, ट्री मेथड लगाओगे तो कितना मुश्किल हो जाएगा। आठ पार्ट बनाओगे तो एक, एक पेरेंट के आठ आठ चाइल्ड बनाना कितना अजीब काम हो जाएगा। तो इस केस में substitution method is the best way, ठीक है। इक्वल पार्ट्स में ब्रेक हो रहे हैं तो सब्स्टिट्यूशन लगाओ अच्छे से और इजीली आप आंसर निकाल सकते हैं। बट वही बात है, दो पार्ट्स हैं या तीन पार्ट्स हैं तो आप ट्री मेथड से भी सॉल्व कर सकते थे, बट जनरली इक्वल में मेरी सजेशन रहती है सब्स्टिट्यूशन मेथड लगाओ। बट अगर अनइक्वल पार्ट्स में ब्रेक हो रहा है उस केस में आपको ट्री मेथड लगाना चाहिए। मास्टर थ्योरम के बारे में मैं आपको आराम से एल्गोरिथम में समझाऊंगा, अभी बताऊंगा तो वही बात आपको फर्क खास आपको मतलब समझ नहीं आएगा, ठीक है। तो मास्टर थ्योरम में अभी ज्यादा नहीं बोलूंगा, ठीक है। मास्टर थ्योरम हम एल्गोरिथम सब्जेक्ट में देखेंगे। ओके, चलो ठीक है, तो आई थिंक समझ में आ गया होगा सबको। तो बेस्ट वे क्या है, ट्री मेथड। तो फिलहाल हम ट्री मेथड से इसको फटाफट से सॉल्व करके दिखाते हैं।
ओके, तो देखो भाई n इनपुट साइज n है तो हमने इसके दो पार्ट्स में ब्रेक करा है, n बाई टू और दूसरा है टू एन बाई फाइव, और ब्रेक करने में कितनी देर लगी भाई, सेवन एन। अच्छा जी, अब जो n बाई टू वाला टुकड़ा होगा फिर हम इसके दो पार्ट्स करेंगे, तो ऐसे सोचो टी एन में सेवन एन था तो अगर यहाँ पे n बाई टू हुआ तो seven n by two time लग जाएगा, है ना। तो सीधी सी बात है n बाई टू को दो टुकड़ों में ब्रेक करने के लिए टाइम कितना लगेगा, सेवन एन बाई टू। और जो दो पार्ट्स होंगे वो बताओ, देखो n में n बाई टू आया था तो n बाई टू में कितना आएगा भाई, n बाई टू स्क्वायर, सीधी सी बात है, समझ रहे होगे। अच्छा जी, n में टू एन बाई फाइव आया था तो n बाई टू में कितना आएगा भाई, two n by five by two, समझ रहे हो ना, मतलब इसका हाफ कर लो, तो इसका हाफ करोगे तो क्या बन के आएगा भाई, two n by five multiply by one by two, that is nothing but यहाँ पे टू कर लो, ठीक है, समझ गए होगे। अच्छा जी, और ये दोनों पार्ट्स में ब्रेक करने का टाइम कितना है, सेवन एन बाई टू। अच्छा जी, अब टू एन बाई फाइव है तो इसको ब्रेक करने में कितने लगेगी भाई, आप समझ पा रहे होगे सेवन, देखो एन में सेवन एन लगा था तो टी टू, यहाँ पे टू एन बाई फाइव होता तो seven into two n by five, ठीक है, समझ रहे हो ना, seven into two n by five, जैसा है चुपचाप से पेस्ट कर दो, एन था तो सेवन एन, तो n, two n by five हो जाएगा, तो एन की बजाय हम क्या भर लेंगे, टू एन बाई फाइव, तो seven into two n by five. I think समझ में आ रहा होगा। अच्छा जी, तो अब टोटल टाइम कितना हो गया भाई, इन दोनों को हमें ऐड करना पड़ेगा, इन दोनों को ऐड करो तो क्या सेवन कॉमन निकल आएगा ना, जो कॉमन निकल रहा हो प्लीज वो कॉमन निकाल के देखना, तभी सीरीज मीनिंगफुल बनेगी, तो सीरीज आपको समझ नहीं आएगी कि क्या सीरीज बन रही है। हमारा मेन काम है सीरीज बनाना, तो सीरीज बनाने के लिए देखो सेवन कॉमन है, चुपचाप से सेवन कॉमन निकाल दो। यहाँ पे भी देखो सेवन था ना, तो इसलिए मैं यहाँ पे भी सेवन कॉमन निकालने की कोशिश करूंगा, तो निकल रहा है कॉमन, तो हम आगे बढ़ते हैं। N by two plus two n by five, n by two plus two n by five, हाँ जी, तो ये कितना बन के आएगा प्लीज चेक कर लेना, seven into nine by ten n, ठीक है, you can check it out. Okay, अच्छा जी, उसके बाद अब टू एन बाई फाइव था तो उसको चलो मैंने ब्रेक नहीं किया था तो मैं ब्रेक करके दिखा देता हूँ। हाँ जी, एन में एन में एन बाई टू आया था तो टू एन बाई फाइव में कितना आएगा भाई, two n by five into two, समझ गए ना वही हाफ। अच्छा जी, एन में टू एन बाई फाइव आया था तो टू एन बाई फाइव में कितना आएगा, into two n into two by five, समझ रहे हो ना। हाँ जी, तो two n by five as it लिखो, इंटू टू बाई फाइव कर दूंगा, समझ रहे हो ना। देखो एन में एन के साथ टू बाई फाइव मल्टीप्लाई हुआ था तो टू एन बाई फाइव में क्या होगा, वही बात आएगी, टू बाई फाइव से मल्टीप्लाई कर देना, तो हमने अगेन टू बाई फाइव से मल्टीप्लाई कर दिया। अच्छा जी, अब, अब फिर इसको और ब्रेक करके दिखा देता हूँ थोड़ा सा, और फिर हमारे अंदाजा हो जाएगा, फिर मैं छोड़ दूंगा काम को, फिर आप समझ जाएंगे कि क्या काम हो रहा है यहाँ पे। अच्छा जी, तो एन बाई टू स्क्वायर था तो इसको ब्रेक करने में कितनी लगेगी, वही बात है, एन में सेवन एन तो इसमें कितनी लगेगी, seven n by two square. अच्छा जी, इसको ब्रेक करने में कितने लगेगी, seven into two n by ten, इसको ब्रेक करने में seven into two n by ten, और इसको ब्रेक करने में seven into two square by five square.
एन, ठीक है, इतनी देर लग जाएगी। तो आई थिंक समझ में आ रहा होगा, सिंपल सी बात है। अब आप इन सबको ऐड कर लो तो वही बात आएगी, सेवन कॉमन आ जाएगा, सेवन कॉमन आ जाएगा तो क्या निकल के आएगा भाई, ये सेवन एन बाई टू स्क्वायर था तो हम यहाँ लिखेंगे one by two square plus ये कितना निकल के आया भाई, two n by ten, seven n ही कॉमन निकाल लेता हूँ, ठीक है, सेवन एन कॉमन निकाल लेता हूँ, तो one by two square plus two by ten plus again two by ten plus two square by five square, ठीक है। आप प्लीज इनको ऐड कर लेना, मैं टाइम वेस्ट नहीं करता। ये निकल के आएगा भाई seven n into nine by ten का होल स्क्वायर। बस अब मैं यहाँ छोड़ दूंगा, मेरे को आगे करने की जरूरत नहीं है। वैसे तो मेरे को यहाँ तक भी नहीं जाना चाहिए था, मैं यहीं से बोल सकता था नाइन बाय टेन है तो आगे नाइन बाय टेन का स्क्वायर आएगा and so on, but still doubt ना रह जाए मन में, इसलिए मैंने नाइन बाय टेन से फिर आगे सोल्व करके दिखा दिया नाइन बाय टेन स्क्वायर। तो आप समझ गए होंगे अगले में क्या आएगा, nine by ten n cube and so on, ठीक है। तो सीरीज क्या बन के आ रही है, बस मेरा मेन काम था सीरीज बनाना, तो मैं सीरीज बना के दिखाता हूँ। सेवन एन कॉमन, यहाँ पे वन प्लस ये देखो यहाँ पे सेवन एन कॉमन आएगा तो वन बचा ना, और यहाँ पे कितना बचा भाई, सेवन एन कॉमन आने से नाइन बाय टेन प्लस इसमें कितना बचा नाइन बाय टेन का whole square dot dot dot. कहां तक जाऊं, अब ये क्वेश्चन आएगा, मतलब मेन बात क्या है, हमें पता लगाना है इस ट्री में कितने लेवल्स हैं। तो लेवल्स बताओगे, मैं एल्गोरिथम में वैसे सारा डिटेल में समझाऊंगा, बट आपको क्या करना होता है ट्री मेथड में। अब देखो इस सब ब्रांचेस ना अनइक्वल साइजेस की आएंगी, मतलब अनइक्वल लेवल्स होंगे। ये ब्रांच चार ब्रांचेस है ना टोटल, रादर और भी ज्यादा ब्रांचेस, देखो यहाँ दो ब्रांच थी, यहाँ पे चार एंड सोन ऐसे चलती चली जाएंगी, ब्रांचेस तो बहुत ज्यादा होंगी। तो मेन बात है कि आप सबसे लेफ्ट वाली ब्रांच को देखना होता है और सबसे राइट वाली ब्रांच को देखना होता है, क्योंकि वो एक्सट्रीम है, वो हमें बताएंगे कि ज्यादा लेवल्स कौन बनाएगा। तो देखो यहाँ पे देखो n, n by two, n by two square and so on, by two by two by two, divide by two हम लोग करते चले जा रहे हैं, तो आप समझ पा रहे होगे ये लॉग एन लेवल्स। तो ये वाली जो एक्सट्रीम लेफ्ट ब्रांच है वो बता रही है हमें लॉग एन लेवल्स। अच्छा जी, जो एक्सट्रीम राइट ब्रांच है वो क्या बता रही है, आप समझ पा रहे होगे। देखो भाई पहले था एन, चलो मैं यहां लिखता हूं एन था, फिर टू एन बाई फाइव हुआ, फिर two square by five square n हुआ, फिर two cube by five cube n हुआ एंड सो ऑन। तो आप समझ पा रहे हो, देखो ये एन था तो मैं इसको थोड़ा सा चेंज करके लिखूं n by five by two, इसमें कोई दिक्कत तो नहीं है। इसमें क्या लिखूंगा n by five by two square, इसको क्या लिखूंगा n by five by two का whole cube dot dot dot. तो ये डिवाइड बाय कितना होता है five by two, five by two, five by two and so on. तो फाइव बाई टू क्या होता है टू पॉइंट फाइव। तो ये कितना बनेगा भाई, मैं इसको प्रॉपर लिखूं, ये बन रहे हैं log base two n levels, और यहां पे कितने बन रहे हैं log base two point five n levels. तो obviously log base two n level ज्यादा होंगे टू पॉइंट फाइव से।
तो बेसिक सी बात आपको पता होगा। तो हम क्या कहेंगे, log base two n level. और रादर ये देखो, ये, ये एसिम्प्टोटिक नोटेशंस है ना, तो देखो इन्होंने बेस दिया भी नहीं है ऑप्शन में, लॉग बेस टू है, टू, uh, टू पॉइंट फाइव है एंड सो ऑन, तो उससे कोई फर्क ही नहीं पड़ता, क्योंकि उससे वो कांस्टेंट से मल्टीप्लाई डिवाइड करके आंसर निकाल सकता है, और कांस्टेंट मल्टीप्लाई डिवाइड करने में एसिम्प्टोटिक नोटेशन में कोई फर्क नहीं पड़ता, ये चीज आपको शायद पता होगी। तो मेरे को उसको ज्यादा रादर खींचना भी नहीं चाहिए था, मेरे को रफली बोलना चाहिए था कि लॉग एन लेवल्स होंगे, ठीक है, ओके। तो ये, बट फिर भी मैंने बता दिया, यहाँ पे लॉग बेस टू एन, यहाँ पे लॉग बेस, अ, टू पॉइंट फाइव एन, तो ये लॉग बेस टू एन बड़ा है तो लॉग एन लेवल्स हम मान सकते हैं। और ये बात भी समझ में आ रही होगी, ये बड़ा है तो मतलब ये काफी देर तक चलते रहेंगे और ये इतनी देर में खत्म हो जाएंगे, तो खत्म हो जाएंगे तो आप समझ पा रहे हो, देखो हम सब लेवल्स को ऐड करते हुए चल रहे थे ना, एक लेवल पे जितने भी नोड्स थी हम उन सब की वैल्यूज को ऐड करते हुए चल रहे थे, देख रहे हो, इसको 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 मैंने सबको ऐड किया था, तो आपको लगेगा कि नाइन बाय टेन तो फिर आगे आना बंद हो जाएगा। जैसे हम मान लेते हैं नाइन बाय टेन पावर एक लाख तक आ गया, उसके बाद फिर थोड़े थोड़े कम होते जाएंगे, क्योंकि यहाँ पे तो नोट्स बचेंगे नहीं, यहाँ पे भी नोट्स नहीं बचेंगे, यहाँ पे भी नहीं, और सिर्फ यहाँ पे बच जाएंगी एंड सो ऑन। फिर वही बात अभी plus one minus one in plus minus में कोई खास फर्क नहीं पड़ता, it hardly matters to me, हम इनको सिंपली इग्नोर कर सकते हैं। डिटेल वही बात है, मैं एल्गोरिथम में समझाऊंगा, अभी यहाँ जितना मर्जी बोलूं आपको फर्क नहीं पड़ेगा, समझ नहीं आएंगी चीजें। एल्गोरिथम सब्जेक्ट में मैं डिटेल में अच्छे से बताऊंगा और वहां पे प्रॉपरली समझाऊंगा कैसे हम एग्जैक्टली आइडेंटिफाई करते हैं तीन मेथड में से कौन सा मेथड लगाना होता है, मास्टर मेथड, ट्री मेथड या सब्स्टिट्यूशन मेथड। सब डिटेल में मैं आराम से एल्गोरिथम में डिस्कस करूंगा। अभी जितना बोलूंगा उतना आपका you can say time waste है, आपको चीजें समझ में नहीं आएंगी, ठीक है। तो मैं ज्यादा नहीं बोलता, मैं बस इतना बोल देता हूं रफली लॉग एन लेवल से, बस काम को खत्म करो, ज्यादा बोलने से टाइम वेस्ट होगा। हाँ जी, तो मैं क्या कह दूंगा भाई, nine by ten power log n approximately हम चलेंगे। अब मैंने ब्रेस भी नहीं लगाया, log base two, two point five सब कुछ छोड़ दो, कोई फर्क नहीं पड़ता, हार्डली मैटर्स टू मी, क्योंकि एसिम्प्टोटिक नोटेशन में कोई फर्क नहीं होता इन सब चीजों में, constant multiply divide it hardly matters to me, ठीक है जी। तो ये, ये बन के आ गई सीरीज, ठीक है। अच्छा जी, अब बस हमें इसकी वैल्यू बतानी है। अब एक बात खास बात आप ये देखो, मैं वैसे एल्गोरिथम में समझाऊंगा, इस सीरीज देखो वन है ना, तो वन को मैं लिख दूं ऐसे nine by ten power zero, इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा आपको। हाँ जी, तो ये एक किस्म से आप देखो ये डिक्रीजिंग जीपी सीरीज है। डिक्रीजिंग क्यों कह रहे हैं, क्योंकि nine by ten is point nine ना, वन से छोटा नंबर है ना। देखो पहला वन आया, वन के बाद में पॉइंट नाइन पे आया, फिर नाइन बाय टेन का whole square that is point eight one dot dot dot. तो देख रहे हो धीरे धीरे वैल्यू घटती चली जा रही है, तो ये डिक्रीजिंग जीपी सीरीज है, तो ये एक कांस्टेंट वैल्यू लेके आती है, इसलिए ये क्या बन के आएगा, थीटा एन, समझ गए ना। सेवन भी इग्नोर, कांस्टेंट सब इग्नोर हो जाते हैं, और ये भी कुछ कांस्टेंट क्वांटिटी आएगी, एग्जैक्टली हमें जानने की जरूरत नहीं, इसको छोड़ दो, तो फाइनली थीटा एन आएगा, ऑप्शन इज सी। अच्छा, अब जरा सा भी अगर आपके मन में डाउट आ रहा है कि ये कांस्टेंट क्यों आएगा, तो वो मैं आपको प्रूव करके दिखा देता हूँ। ये बहुत छोटा सा काम है तो इसलिए दो मिनट में लगा देता हूँ। देखो भाई, बहुत सिंपल सा केस है, इसको हम कैसे प्रूव करेंगे कि ये कांस्टेंट आएगा। देखो sum of n terms of GP क्या होता था भाई, first term a into one minus r power n upon one minus r.
ठीक है, आप उल्टा भी चला सकते हो, माइनस कॉमन ले लो यहाँ से और यहाँ से, तो r power n minus one upon r minus one ऐसे भी बोल सकते थे। बट यहाँ पे जनरली क्या है ना, देखो आर कॉमन रेशियो होता था तो ये लेस देन वन है, लेस देन वन है तो जनरली ये लगाने से थोड़ा सा जल्दी आपको चीजें समझ में आएंगी, तो इसलिए मैंने ये वाला फॉर्मूला लगाया वन माइनस आर एन, नहीं तो आप r power n minus one भी लगा सकते थे। ठीक है, तो ठीक है, मैं ज्यादा नहीं खींचता इसको, छोड़ो। हाँ जी आगे बढ़ो भाई। ए क्या है भाई, फर्स्ट टर्म क्या है भाई वन, तो वन इंटू में one minus r power n, r क्या है कॉमन रेशियो, कॉमन रेशियो क्या है भाई point nine, point nine power n, number of terms बोलो, नंबर ऑफ टर्म्स कितनी है भाई लॉग एन प्लस वन, फिर वही बात है प्लस वन माइनस वन छोड़ो, मारो गोली, आप बस बोलो लॉग एन, ठीक है लॉग एन, बेस को भी छोड़ो, हमें कोई मतलब नहीं है। वन माइनस आर, आर क्या था पॉइंट नाइन, तो one minus point nine will be what point one, ठीक है, बस अब मेरा काम हो चुका है। तो पॉइंट वन को मैं ऊपर लेंगे तो क्या बन जाएगा भाई टेन, इसको भी हटाओ। अच्छा अब आप मुझे ये समझाओ वन माइनस दिस थिंग, तो ये क्वांटिटी क्या आएगी, आप समझ पा रहे हो, जितना ज्यादा एन की वैल्यू बढ़ती चली जाएगी पॉइंट नाइन पावर उतनी बड़ी वैल्यू लेंगे तो हम लोग वो नंबर छोटा होता चला जाएगा। आप देख पा रहे हो, देखो point nine power one is point nine, point nine power two is point eight one and so on. जितनी ज्यादा बड़ी वैल्यू लूंगा मैं उतने नंबर छोटा आएगा, पर जो भी नंबर आएगा इतना पता है आपको कि वो पॉइंट में नंबर होगा, और वन माइनस पॉइंट में जो नंबर आया आप उसको घटा दो, जैसे पॉइंट फाइव आ गया, पॉइंट टू आ गया, जो मन कर रहा है वो मान लो, वन माइनस पॉइंट फाइव कुछ आया होगा समथिंग, ठीक है, मान लेते हैं ऐसे कुछ भी, एन की वैल्यू कुछ भी नहीं होगी, उसके कारण अप्रोक्सीमेटली मैंने कुछ ऐसा मान लिया। तो फाइनली आंसर क्या है अभी पॉइंट फाइव, तो पॉइंट फाइव क्या है कांस्टेंट क्वांटिटी है, पॉइंट फाइव इंटू टेन करेंगे तो क्या आंसर आएगा अभी फाइव ही आएगा, समझ पा रहे हो। तो मेन बात मेरी कहने की है, तो one minus point nine power something मैं कुछ करूंगा तो एन की टर्म्स में नहीं आ रहा, ये कांस्टेंट क्वांटिटी आ रहा है, बस मेरा काम ही खत्म। कांस्टेंट क्वांटिटी आ रही है तो आपको पता होगा कांस्टेंट मल्टीप्लाई हो, डिवाइड हो, प्लस हो, माइनस हो, it hardly matters to me, asymptotic notation में हम उन सबको इग्नोर कर सकते हैं, ठीक है। तो फाइनली आप समझ पा रहे होगे answer will be theta n, तो सी ऑप्शन इज करेक्ट, ठीक। क्वेश्चन आपको शायद थोड़ा सा टिपिकल लग रहा होगा, बट वही बात है, जब मैं एल्गोरिथम पढ़ा दूंगा तो आपको बहुत इजी लगेगा, रादर मैं इसको इजी लेवल क्वेश्चन बोलूंगा, मैं ज्यादा टफ इसको नहीं बोलूंगा, ठीक है। इजी लेवल क्वेश्चन है, प्रैक्टिस थोड़ी सी अच्छी थी तो आप इमीडिएटली डायरेक्टली इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते थे। बस मेन चीज होती है आइडेंटिफाई करना है कि आपको मेथड कौन सा लगाना है, ट्री मेथड लगाना है या सब्स्टिट्यूशन लगाना है and so on. Method identify हो गया तो समझ लेना 99% क्वेश्चन आपका वहीं सॉल्व हो चुका है, उसके बाद कुछ खास बचता नहीं है, आपको बस सीरीज बनानी होती है और उसको सॉल्व करना होता है, ठीक। Okay, thank you.